हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक की Pick a Card Reading. इस बारी की Pick a Card Reading का टॉपिक है Divine Message For You. और मैंने इस टॉपिक को इसलिए चूज़ किया क्योंकि कोई भी सिचुएशन हमारी लाइफ में हो, हम Divine की तरफ से Message, जिन गॉड को हम मानते हैं उनकी तरफ से एक जवाब हमेशा ही सीक कर रहे होते हैं। तो अभी कोई भी सिचुएशन आपकी लाइफ में है जिसमें आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या करें, किसी भी तरीके की कंफ्यूजन है या फिर डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले पा रहे हैं, टू माइंड्स में स्टक हैं, या अदरवाइज फिर से कहूँगी आप बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि काश you know आप अपने एंजल से कनेक्ट कर पाएँ और उनकी तरफ से जवाब जान पाएँ कि भाई इस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग में हमारे पास तीन पाइल्स हैं और इन तीनों में से आपने एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल चूज़ करने के लिए दो मेथड्स हैं। वन is आपका birth month and the second one is intuitive method. तो सबसे पहले हम बर्थ मंथ के हिसाब से देख लेते हैं। अगर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में हुआ है, आपके लिए Pile 1 है। अगर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में हुआ है, आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में हुआ है, आपके लिए Pile 3 है। और अगर आप इंट्यूटिवली पाइल को चूज़ करना चाहते हैं तो आपने आंखें बंद करनी है और आंखें खोलेंगे तो जो भी पाइल सब आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है। Pile 1 में हमारे पास Bay Leaf है, Pile 2 में हमारे पास पिरामिड है ग्रीन एवेंचुरिन का, एंड Pile 3 में हमारे पास Cinnamon Stick है। तो फिर से जो भी सिचुएशन आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रही है या फिर परेशान कर रही है, आपने आंखें बंद करनी है, उस सिचुएशन के बारे में सोचना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले दिखता है या फिर सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। प्लीज़ आप अपना लॉजिकल माइंड इधर बिल्कुल भी नहीं लगाएं। जो भी आपका दिल कहता है, आपकी Intuition कहती है, आपने उसको फॉलो करना है। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम कंफ्यूज तभी होते हैं जब हम ज़्यादा टाइम लगाना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले जो पाइल दिखा, जो पाइल अट्रैक्ट किया, जो चीज़ इन तीनों में से अट्रैक्ट करी, उसको ट्रस्ट करके आपने उस पाइल को चूज़ कर लेना है। जो भी चीज़ आपके माइंड में है, ट्रस्ट मी, आपको बहुत ही एक्यूरेट उसका आंसर मिलेगा। तो I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अब चलिए देखते हैं कि एंजल्स की तरफ से आपके लिए क्या Guidance है। अगर आपने Pile 1 यानी कि Bay Leaf को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं। जिस भी सिचुएशन के बारे में सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, एंजल्स आपको उसमें क्या जवाब दे रहे हैं, क्या एंजल्स की तरफ से आंसर है। तो देखिए यहाँ पर हम जानेंगे येस और नो में आंसर और आपकी अभी करंट सिचुएशन के बारे में भी थोड़ा बहुत हम जानेंगे। एंड, uh, आपका कब तक ये काम होगा उसके बारे में भी जानेंगे। तो राइडर वेट से हमारे पास queen of cups, seven of cups and king of wands के कार्ड्स हैं। ओवरऑल थीम कार्ड हमारा है seven of wands and Moonology से bring love into the situation का कार्ड है। एंजल से आप लोगों के लिए गेट मोर इन्फॉर्मेशन का कार्ड है, टेक एक्शन का कार्ड है और अनलाइकली का कार्ड है। तो चलिए जी देखते हैं आपके लिए क्या Guidance है। तो सबसे पहले थीम कार्ड को देखें तो यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि जो भी अभी आपका गोल है, मकसद है, जिसको आप पाना चाहते हैं, उसी से रिलेटेड बहुत चैलेंजेस रह रहे हैं, यानी कि एक स्मूथ गोइंग आपको नहीं मिल रही है और हो सकता है आप आउट ऑफ द वे जाके एफर्ट कर रहे हैं, आउट ऑफ द वे जाके मेहनत कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, परेशान नहीं हो रहे हैं। परेशान हो सकते हैं लेकिन गिव अप नहीं करते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसी आपकी एनर्जीज नहीं है Pile1, तो यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आपको कहता है कि जब तक आप एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लेंगे, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव नहीं लेंगे, आप बोल्डली करेजियसली चीज़ों को नहीं डील करेंगे, तब तक आप अपने गोल को नहीं अचीव कर पाएंगे। अगर आप एग्जॉस्ट हो गए, आपने गिव अप कर दिया, आपने बोला भाई मुझसे तो होता नहीं, नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आए, जो भी चैलेंजेस हैं उनसे घबरा गए, तो फिर कुछ भी नहीं होने वाला। और अगर आपने थोड़ा सा भी you know हिम्मत रखी और बहुत ही करेजियसली, फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ कि चीज़ों को किया, तो डेफिनेटली आप उसको अचीव कर पाएंगे, क्योंकि ये कार्ड जहाँ एक तरफ चैलेंजेस की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ सक्सेस को भी रिप्रेजेंट करता है। तो ओवरऑल के लिए तो देखिए ये एनर्जीज हैं। अब यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन है उसमें आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं और हो सकता है कि ओवर लविंग हो रहे हैं, ओवर गिविंग हो रहे हैं, चाहे फिर ये आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो, पर्सनल हो या रिलेशनशिप हो। कितनी बारी प्रोफेशनल फ्रंट में भी होता है ना, हम दिल से ज़्यादा काम लेते हैं, हम दिमाग से उतना ज़्यादा काम नहीं लेते हैं, हम ओवर हार्ड वर्क करते हैं, हम you know out of the way जाके अपने कुलीग्स की हेल्प करते हैं। अगेन ये जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, किसी भी तरीके से किसी भी सिचुएशन में you know आप over emotional, sentimental, loving, caring होते हुए दिख रहे हैं, जिसकी वजह से इश्यूज और मसले बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और इनफैक्ट देखिए इसी की वजह से हो सकता है कि थोड़े ज़्यादा आप कंफ्यूज हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं। हो सकता है आप ख्वाब बहुत देख रहे हैं, आप सपने देख रहे हैं और साथ ही साथ आपकी बड़ी एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। आपका जो भी गोल है, जो भी आप पाना चाहते हैं, आप उस पर फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं। उसको करने के लिए एक काम करते हैं तो कोई और चीज़ आपके माइंड में आ जाती है, उसके ऊपर फोकस करते हैं तो कोई और चीज़ आ जाती है। मतलब ना आपकी बड़ी डिस्ट्रैक्टेड सी, अगेन कहूँगी डिविएटेड सी एनर्जीज दिख रही हैं, जहाँ पे आप राइट डायरेक्शन में राइट एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि आप इतना you know डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं कि आप एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले पा रहे हैं। देखिए, इसके नीचे टेक एक्शन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि एक्शन लेने की ज़रूरत है। जहाँ ये कार्ड कहता है कि आप एक्शन नहीं ले रहे हैं, उसी के नीचे टेक एक्शन का कार्ड आपको Guidance दे रहा है कि आप एक्शन लें। तो सबसे पहली एक Guidance आपके लिए यही होगी कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, जब तक आप उसके बारे में ख्वाब देखते रहेंगे, आप विजन बनाते रहेंगे, ट्रस्ट मी आप उसको नहीं अचीव कर पाएंगे। आपको एक्शन इनिशिएटिव लेना ही पड़ेगा और शायद अगर आप उसको नहीं अचीव कर पा रहे हैं तो बहुत सारे चांसेस हैं कि ये एक्शन ही मिसिंग है। और दूसरी यहाँ पे Guidance आपके लिए है गेट मोर इन्फॉर्मेशन। तो देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो कन्फ्यूजन होती है ना वो अंधेरा होता है और जो लाइट होती है ना वो रोशनी होती है। जैसे ही किसी भी चीज़ को लेकर हम कंफ्यूज हो रहे होते हैं ना, हम और इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड जानने की कोशिश करते हैं, हम और नॉलेज गेन करने की कोशिश करते हैं, एकदम से Clarity आती है और हम बड़ा अच्छा फील करते हैं। तो यहाँ पर बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है गेट मोर इन्फॉर्मेशन, और ज़्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश करें। हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ों को लेकर आप इग्नोरेंट हैं, यानी कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको पता ही नहीं है, आपको जानकारी किसी खास चीज़ की हो सकता है नहीं है, और इसलिए भी इश्यूज मसले हो रहे हैं। और जैसे ही आप और इन्फॉर्मेशन को गैदर करेंगे और नॉलेज को गेन करने की कोशिश करेंगे और उस बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे, यकीन मानिए बहुत सारे इश्यूज आपके सॉल्व हो जाएंगे। अब देखिए, फ्यूचर के लिए यहाँ पे unlikely and king of wands के कार्ड्स हैं। अनलाइकली का कार्ड कहता है कि कम चांसेस हैं कि ये होगा। अब देखिए, ना तो ये कार्ड येस कहता है ना ये कार्ड नो कहता है, बहुत क्लियरली कहता है कि चांसेस कम हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि आपने येस और नो को लेकर क्या सवाल सोचा था या फिर आपके मन में क्या सवाल था। फॉर एग्जाम्पल, अगर पाइल चूज़ करने वक्त या you know उससे रिलेटेड भी आपके माइंड में आ रहा था मुझे जॉब क्या नहीं मिलेगी, तो अनलाइकली का मतलब है कि बहुत कम चांसेस हैं कि नहीं मिलेगी, मतलब मिल जाएगी, दैट इज़ अ पॉजिटिव. और अगर आपने बोला क्या मुझे जॉब मिल जाएगी, अनलाइकली कम चांसेस हैं मिलेगी। मैं यहाँ पे आपको सिर्फ बता रही हूँ कि जो आपने स्टार्टिंग में सवाल फ्रेम किया था, सोचा था, उसी के हिसाब से यहाँ पे आपको जवाब मिल रहा है। एंड uh, um, ये मैंने आपको जॉब का एग्जाम्पल दिया, यहाँ पे रिलेशनशिप भी हो सकता है, यहाँ पे पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, कोई भी चीज़ हो सकती है। और किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि चाहे जो आपका गोल है, जो आपकी डिज़ायर है वो हो या नहीं हो, लेकिन आप कहीं बहुत ही you know बहुत ही आसानी से इसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। I see lot of enthusiasm, excitement आपके लिए। और जैसे हमने स्टार्टिंग में कहा था कि करेजियसली चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, तो वो करेज आता हुआ दिख रहा है। जैसे हमने यहाँ पर देखा कि आप एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, तो कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। जैसे देखिए, अगर हम स्टार्टिंग से देखें तो आप बहुत दिल से काम ले रहे थे, बहुत ज़्यादा आप हो सकता है सल्क भी कर रहे थे और छोटी-छोटी सी बातों को दिल पे भी लगा रहे थे, कंफ्यूज भी हो रहे थे। तो नियर फ्यूचर में कहीं फिर से मैं कहूँगी आप बहुत ही जैसे बोलते हैं ना कि Clarity के साथ, या Clarity नहीं भी हो तो बहुत you know excitedly उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। I don't know how much this is going to make sense, but yes, आपके लिए एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। एंड देखिए, एंजल कार्ड से आपके लिए पॉइज्ड का कार्ड है और यहाँ पर अगर हम Guidance देखें तो जो भी आपकी ब्लेसिंग्स हैं, जो भी आपकी लाइफ में अच्छी चल रही हैं चीज़ें, आप उनके बारे में सोचें, उनको लेकर ग्रैटिट्यूड आप ज़रूर एक्सप्रेस करें। And trust me, you know, कितनी बारी हमें लगता है कि भाई कोई चीज़ होगी ना अच्छी तब हम ग्रैटिट्यूड करेंगे, लेकिन जब आप ग्रैटिट्यूड करते हैं ना, आप उस एनर्जी में आते हैं, आप उस एक फ्रेम ऑफ माइंड में आते हैं जहाँ पे आप जो भी चाहते हैं उसके लिए आप मैग्नेट बन जाते हैं और वो चीज़ें खुद ब खुद आपके लिए अट्रैक्ट होनी शुरू हो जाती हैं। तो जो ब्लेसिंग्स हैं उन पे फोकस करें। एंड यहाँ पर फुल मून इन एक्वेरियस का कार्ड कहता है bring love into the situation. बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि आप ओवर हार्ड वर्क कर रहे हैं, आप ओवर एफर्ट कर रहे हैं। और देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि एफर्ट ना करें, एफर्ट तो करना पड़ेगा, but you know you have to maintain that balance. जहाँ पे आप एफर्ट भी कर रहे हैं and you have to be you know a little soft on your self. आप खुद को लेकर बहुत हार्ड ना हो, खुद को लेकर बहुत सख्त ना हो, मतलब खुद के लिए बहुत ज़्यादा, जैसे बोलते हैं ना कि अपने बारे में सोचना ही नहीं, सिर्फ दूसरों के बारे में सोचना है। और क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि आप अपने से ज़्यादा दूसरों के बारे में सोच रहे हैं, आप सेल्फ लव नहीं प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे bring love into the situation का कार्ड मुझे यही कहता है कि थोड़ा सा सेल्फ लव, सेल्फ रिस्पेक्ट ज़रूर प्रैक्टिस करें। तो ये था Pile1 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 2 यानी कि Green Pyramid को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं। जिस भी सिचुएशन के बारे में सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उसी से रिलेटेड आप लोगों के लिए Divine की तरफ से, जिन भी गॉड को आप मानते हैं उनकी तरफ से क्या आंसर है। तो यहाँ पे देखिए एंजल आंसर से हमारे पास let go, not the right time and no के कार्ड्स हैं। अब नो को सुन के घबरा मत जाइएगा, क्योंकि मैं अभी आपको बताऊंगी कि नो किस कंटेक्स्ट में है।
राइडर वेट से हमारे पास page of pentacles, hangman and chariot के कार्ड्स हैं। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड यहाँ पर थीम कार्ड है which is three of cups, और ये कार्ड कहता है कि शायद you know अभी कुछ टाइम से आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हैं, या कोई सेलिब्रेशन आपके घर में चल रही है, गेट टुगेदर चल रहा है, या बहुत you know eating drinking merry making हो रही है, और इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कि आपकी सिचुएशन है लोगों से रिलेटेड, किसी ग्रुप से, किसी इवेंट से, किसी सेलिब्रेशन से रिलेटेड, या फिर you know ये एक सिचुएशन है आपकी लाइफ में जिसको थोड़ा सा बैलेंस करने की ज़रूरत है। और यहाँ पर पीछे हम देखें तो पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है या तो आप थोड़ा सा इमेच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे थे, या आपकी लाइफ में कोई इमेच्योर इंसान है जिसकी वजह से इश्यूज है। तो यहाँ पे देखिए एक मेन कंसर्न, मेन मुद्दा कहीं इमेच्योरिटी रहती हुई दिख रही है। फिर से मैं कहूँगी आपकी भी हो सकती है, या फिर वर्क फ्रंट में कोई इंसान हो सकते हैं, उनकी हो सकती है, वो बहुत इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं और ये चीज़ आपको बॉदर कर रही है, या फिर आप खुद ही इमेच्योर हो रहे हैं और थोड़े से ज़िद्दी, थोड़े से स्टबन, थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड भी हो रहे हैं, चीज़ों को ना लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी इमेच्योर ज़िद रहते हुए दिख रही है। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा अहम रहती हुई दिख रही हैं, इनको ज़्यादा अहमियत देते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये कोई भी सिचुएशन हो सकती है, कुछ के लिए हो सकता है कि आपका प्रोफेशनल फ्रंट है, वर्क है, कुछ के लिए आपका पर्सनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है। तो ये जनरल रीडिंग है, सबने डिफरेंट सिचुएशंस के बारे में सोच के इस पाइल को चूज़ किया है। तो जो भी सिचुएशन है उसमें कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें अहम रह रही हैं, या फिर आप उन पे फोकस कर रहे हैं या उनको लेकर कंसर्न रह रहा है। और दूसरा मैंने आपको बताया इमेच्योरिटी एक मुद्दा है, और तीसरा इसी से ही रिलेटेड कहीं थोड़ी जिद पकड़ी हुई है, रिजिड हो रहे हैं। और यहाँ पे देखिए इसी के बिल्कुल नीचे लेट गो का कार्ड कहता है कि एंजल्स आपको कहते हैं कि थोड़ा सा सिचुएशन को लेट गो करने की ज़रूरत है। इतना टाइटली पकड़ेंगे, लेट गो नहीं कर पाएंगे तो फिर आप ज़्यादा परेशान होंगे। और अगर ये जो सिचुएशन है जिसके बारे में आपने सोचा है और ये पाइल चूज़ किया है उसमें आप लेट गो कर देते हैं ना, यकीन मानिए आपका, आपकी चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। हमें पता होना चाहिए कब हमने चीज़ों को होल्ड ऑन करना है, कब लेट गो करना है। द मोमेंट कोई भी चीज़ हमें मेंटल टेंशन दे रही है, एंजाइटी दे रही है, रेस्टलेसनेस दे रही है, जिसकी वजह से हमारी हेल्थ में असर पड़ रहा है। अब देखिए कितनी बारी लोग बोलते हैं नहीं जी हमारी हेल्थ में तो असर नहीं पड़ रहा, लेकिन अगर उस सिचुएशन से स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है, आप अभी देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन आगे चल के ये आपकी हेल्थ को ख़राब करेगा ही करेगा। वो चीज़ जितनी भी प्यारी हो, वो इंसान जितना भी प्यारा हो, वो काम में आपको मॉनिटरली यानी कि मनी वाइज कितना भी फ़ायदा मिलने वाला हो, आप थोड़ा सा उसको let go करें। मैं ये नहीं बोल रही कि बिल्कुल आप एंड कर दें, बट येस एक टाइम दे दें, एक ब्रेक दे दें, एक पॉज दे दें और कुछ टाइम के लिए उस चीज़ को अगेन let go कर दें, भूल जाएं। और यहाँ पर देखिए नॉट द राइट टाइम का कार्ड एंजल्स की तरफ से भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि अभी सही समय नहीं है। होता है ना, देखिए मैं हमेशा एक एग्जाम्पल देती हूँ कि चावल का एक सीज़न होता है और उस सीज़न में जब आप चावल का बीज ज़मीन में बोते हैं ना तो आपको पौधा मिलता है, लेकिन अगर जब चावल का सीज़न नहीं है आप बीज बोएंगे तो बीज वेस्ट चला जाएगा। इसी तरीके से हर चीज़ का सही समय होता है। जब आप उसके सही समय पर उस काम को करते हैं तो आपको आउटकम मिलता है, रिजल्ट मिलता है। और जब उसके लिए सही समय नहीं होता है, आप एफर्ट करते जाते हैं, आपके एफर्ट भी वेस्ट जाते हैं और आपको रिजल्ट नहीं मिलता, आप और फ्रस्ट्रेट होते हैं। हालांकि देखिए नॉट द राइट टाइम के ऊपर हैंगमैन का कार्ड कहता है कि आपने शायद खुद से ही अभी पॉज लिया हुआ है, थोड़ा सा स्टक फील कर रहे हैं, आपको लग रहा है ना आप इस सिचुएशन में आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं और काफ़ी कॉम्प्रोमाइजेस एडजस्टमेंट्स करते हुए दिख रहे हैं, अपना नज़रिया बदल कर भी चीज़ों को देखना चाह रहे हैं। और यस अभी काफ़ी आप कॉम्प्रोमाइजेज एडजस्टमेंट्स करते हुए दिख रहे हैं। और हम फ्यूचर के लिए देखें तो यहाँ पर नो का कार्ड बहुत क्लियरली नो कहता है, बट नो किस कंटेक्स्ट में, जो भी आपका सवाल है उसके कंटेक्स्ट में। अगर आपने पूछा था कि क्या मुझे जॉब नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे नो का कार्ड है कि नहीं, मतलब मिल जाएगी, क्योंकि आपका जो सवाल है उसी का ही डायरेक्ट ये कार्ड आंसर दे रहे हैं। क्या मुझे जॉब मिलेगी? नहीं मिलेगी। क्या मुझे जॉब नहीं मिल सकती? नहीं, ऐसा नहीं है, मिल सकती है। ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ। तो इस कंटेक्स्ट में, और दूसरी बात ये नो के आगे एक्सक्लेमेटरी मार्क नहीं है, तो ये 80% नो है, 20% येस है, मतलब 20-25% चांसेस हैं कि अभी भी हो सकता है। और यहाँ पर नो आपको ये भी कह रही है कि अभी अपना एफर्ट, अपनी मेहनत मत इस काम पे वेस्ट करिए, अगेन थोड़ा सा पॉज कर लीजिए। और यहाँ पे हैंगमैन के कार्ड की अगर हम Guidance देखें तो आपको यही कहता है, अपना ना नज़रिया बदल कर देखिए, अपना परसेप्शन बदल कर देखिए, चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी। और यहाँ पे चैरियट का कार्ड कहता है कि आप इस सिचुएशन से बहुत ही कॉन्फिडेंटली बाहर निकलेंगे, चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेंगे, आपकी सक्सेस होगी, आपकी विक्ट्री होगी। अब देखिए बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम नो का आंसर है तो फिर चैरियट कैसे? अब देखिए जिस तरीके से हमने सोचा हमें ये चीज़ मिल जाए, हमारा ये काम हो जाए, हो सकता है उस तरीके से नहीं हो रहा है, जिस तरीके से Divine चाहते हैं उस तरीके से हो रहा है। कितनी बारी ना जैसे हम बोलते हैं कि भाई किसी को हम प्यार करते हैं तो हमें लगता है कि भाई इससे हमारी शादी हो जाए, है ना, इन्हीं से ही हमारी शादी हो जाए, लेकिन नहीं होती है। हम बड़े परेशान होते हैं, दुखी भी होते हैं। जो हमारे पेरेंट्स ने देखा या कोई और इंसान हमारी लाइफ में आया उनसे हो गई, हम अगेन थोड़े परेशान होते हैं, बट आगे चल के हमें लगता है कि कितना अच्छा हुआ उनसे नहीं हुई, इनसे हुई, ये ज़्यादा बेटर है।
यहाँ पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ शादी का एग्जाम्पल दे रही हूँ, कोई भी सिचुएशन हो सकती है, जॉब के लिए भी हो सकता है कि भाई मुझे यही जॉब मिल जाए, मुझे यही जॉब मिल जाए, हो सकता है वो जॉब ना मिले, कोई और जॉब मिले। क्योंकि यहाँ पे नो मतलब जो अभी आप सोच रहे हैं या जैसे भी आपने सवाल फ्रेम किया है उसके लिए नो है, but chariot is a yes card, ये पॉजिटिव आंसर की बात करता है। और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप अगर अपनी डिस्ट्रैक्शंस को साइड पे रखेंगे, क्योंकि अभी हमने देखा कि शायद आप बहुत ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग पे फोकस कर रहे हैं, काफ़ी सोशलाइज कर रहे हैं, तो इसको अगर आप बैलेंस करते हैं और आप जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको साइड पे रख के अपने गोल पे फोकस करते हैं, उस डायरेक्शन में एफर्ट लेते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो आपको सक्सेस मिलेगा। एंड यहाँ पर मूनोलॉजी से इमोशंस आर रनिंग हाई, तो अपनी इमोशंस को आपने थोड़ा सा बैलेंस करना है, अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। एंड here and now का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग ना करें, बहुत ज़्यादा पास्ट में जो हो गया उस पर फोकस करके अफसोस ना मनाएं, अभी प्रेजेंट मोमेंट को अच्छे से जिएं, अभी प्रेजेंट मोमेंट में जो बेस्ट पॉसिबल है जो कर सकते हैं, बिना खुद को परेशान करे, बिना स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी को क्रिएट करे, वो काम आप करें और इमोशंस को बैलेंस में लेकर आएँ। तो जो आप चाहते हैं डेफिनेटली होगा, लेकिन उस तरीके से नहीं होगा जिस तरीके से आपने सोचा हुआ है। थोड़ा सा उसमें Divine की मर्ज़ी, Divine का तरीका ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और कहते हैं ना कि जब हमारे मन की नहीं हो रही तो Divine के मन की हो रही है, और Divine के मन की हो रही है तो हमारे लिए ज़्यादा बड़ी, ज़्यादा बेहतरी है, क्योंकि Divine को हमसे ज़्यादा पता है। तो ये था Pile 2 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 3 यानी कि Cinnamon Stick, जिसको हम हिंदी में दालचीनी कहते हैं, उसको चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की कार्ड्स क्या कहते हैं। जिस भी सिचुएशन के बारे में सोचकर आपने इस पाइल को चूज़ किया है, उसी से रिलेटेड एंजल्स की तरफ से, जिन गॉड को आप मानते हैं उनकी तरफ से क्या Guidance है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला कार्ड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए है ask your angels, and then we have no, and then we have within the next few months. तो थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्टरी है, अभी हम देखेंगे राइडर वाइट के कार्ड के हिसाब से कि क्या चल रहा है आपकी लाइफ में और क्या आपको कार्ड्स Message दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ओवरऑल थीम कार्ड यहाँ पर है सेवन ऑफ पेंटिकल्स, और ये कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन है उसमें हो सकता है आपको डिसीजन लेना है, आपको चॉइस लेनी है, और ये डिसीजन, ये चॉइस लेना आपके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है।
आप थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं और थोड़ा सा हो सकता है पीछे मुड़कर एनालाइज भी कर रहे हों कि क्या आपने किया जिससे कि आपको एक पॉजिटिव आउटकम मिला, क्या किया जिसकी वजह से आप परेशान हुए और उन्हीं के बेसिस पे आप डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं। तो एक प्लानिंग अभी जो भी सिचुएशन में आप हैं उसी से रिलेटेड चलती हुई दिख रही है। अब देखिए यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है, बहुत ही क्लियरली you know again किसी भी रिलेशनशिप की बात करता है। तो यहाँ पर ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बॉदर हो रहे थे, परेशान हो रहे थे, तो उसमें रिलेशनशिप का इशू है। अब ये रिलेशनशिप सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि भाई रोमांटिक रिलेशनशिप है, कुछ के लिए पेरेंट के साथ रिलेशनशिप है, कुछ के लिए बच्चों के साथ रिलेशनशिप है, कुछ के लिए सिंपली कोई फ्रेंड हो सकती है, उनके साथ रिलेशनशिप है जो आपको बॉदर कर रहा है, परेशान कर रहा है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है जो भी सिचुएशन है उसमें किसी का सपोर्ट है आपके लिए। और ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स, कोई इंसान, किसी इंसान के लिए बहुत एक लव केयर महसूस करना, ये एक ज़्यादा इशू मसला रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे आप तो एंजल से पूछ रहे हैं और एंजल्स ने आपको बोल दिया कि भाई आस्क योर एंजल्स। तो जिन भी गॉड को आप मानते हैं, और यहाँ पे एंजल से मतलब ये भी हो गया जो भी आपकी लाइफ में लोग हैं एंजल के समान। कभी-कभी होता है ना, हम बोलते हैं कि भाई ये इंसान तो you know भगवान के जैसा है या फिर एंजल के जैसा है मेरी लाइफ में, और आपको लगता है कि वो आपके वेल विशर हैं, आपका भला चाहते हैं। कभी-कभी हम सरफेस लेवल के लिए उनकी एडवाइस नहीं लेते हैं क्योंकि जो वो कह रहे होते हैं वो जो हम चाह रहे होते हैं उससे अलाइन नहीं होता है या उस डायरेक्शन में नहीं होता है। तो हम कितनी बारी अपने वेल विशर्स को इग्नोर करते हैं, उनकी एडवाइस को इग्नोर करते हैं। डीप डाउन हमें पता होता है कि वो हमारा अच्छा चाह रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत क्लियर आपके लिए Guidance है, आस्क योर एंजल्स, मतलब जो भी आपकी लाइफ में लोग हैं या जो एक इंसान है जिसको आप एंजल के जैसे मानते हैं, एंजल के जैसे मानते हैं इन द सेंस आपको पता है कि वो आपके वेल विशर हैं और आपको लगता है वो खुद भी एक्सपीरियंशियल है, मतलब वो खुद भी समझदार हैं, उनसे आप ज़रूर एक बारी बात करें, एडवाइस लें। और अभी के लिए अगर हम देखें तो एक इरिटेशन है, फ्रस्ट्रेशन है, या तो आप इमेच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर कोई इमेच्योर इंसान है आपकी लाइफ में जिसकी वजह से थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। और कहीं देखिए अगर आप हैं तो आपका कम्युनिकेशन लोगों के साथ बड़ा ब्लंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहा होगा, आप थोड़ी तीखी बातें कर रहे होंगे, थोड़े ताने मार के बात कर रहे होंगे। और अगर आपका ये नहीं है एनर्जीज तो कोई इंसान आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रेंड में हो सकता है जो काफ़ी इमेच्योर हैं, थोड़ा सरकास्टिकली ताने मार के बात कर रहे हैं, और जिनकी वजह से थोड़े से इश्यूज मसले हो रहे हैं। और कहीं देखिए, फिर से मैं कहूँगी अगर आप हैं तो आप बहुत लॉजिकल हो रहे हैं, किसी चीज़ के बारे में जानने के लिए बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है, और कोई और हैं तो वो आपको बहुत स्पाई कर रहे हैं, बहुत आप पे नज़र रखे हुए हैं। एंड टाइमिंग के लिए अगर हम देखें तो विद इन नेक्स्ट फ्यू मंथ्स, हालांकि देखिए यहाँ पे नो का कार्ड है और नो के आगे भी एक्सक्लेमेटरी मार्क है, तो नो यहाँ पर जो भी आपने सवाल पूछा है या आपके माइंड में था पाइल चूज़ करने से पहले, उसके ही कंटेक्स्ट में है। जैसे कि अगर आपने पूछा क्या मुझे जॉब नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे नो का मतलब है कि मिल जाएगी, मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगी, नो उस सेंस में है। आपने पूछा मुझे जॉब मिल जाएगी, नो नहीं मिलेगी, तो जो भी आपका सवाल है उसी से ही रिलेटेड यहाँ पे जवाब है। और यहाँ पे ये भी हो सकता है आपका जवाब कि अभी नहीं होगा, इसको कुछ महीने लगेंगे, क्योंकि कार्ड्स नेक्स्ट सिक्स मंथ्स के बारे में बताते हो। तो मैं यही कहूँगी आपको ये कार्ड्स देखकर कि फोर फाइव मंथ्स तक नहीं होता हुआ दिख रहा, उसके बाद हो सकता है वो, लेकिन नो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फोर फाइव मंथ्स के लिए, तो फोर फाइव मंथ्स तक नहीं मुझे होता हुआ दिख रहा। विद इन the next week मतलब आठ महीने बाद, नौ महीने बाद चांसेस हैं। और देखिए आंसर कार्ड भी टू ऑफ वॉन्ड्स है, जो कि अगेन बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये बोलता है कि जो भी चीज़ के बारे में सोचा आपने उसमें एक्सपेंशन होगा, चीज़ें नेक्स्ट लेवल पर जाएंगी, नेक्स्ट you know phase में जाएंगी, चीज़ें अभी यहाँ पर इस तरीके से नहीं एंड होती हुई दिख रही। फिर से मैं कहूँगी कुछ महीनों बाद, अभी नहीं, क्योंकि अभी के लिए नो का कार्ड है तो अभी नहीं होगा, it will take some time. और जब होगा तो बहुत एक एंथुजियाज़म होगी, एक्साइटमेंट होगी, और कोई आपके लव्ड वन या फिर प्रोफेशनल फ्रेंड में कोई इंसान हो सकते हैं, उनका बहुत एक सपोर्ट रहेगा, उनकी तरफ से बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज होंगी, उनका पूरी इस आपकी जर्नी में बड़ा साथ होगा और उनके साथ ही उस चीज़ को सेलिब्रेट करते हुए दिख रहे हैं। आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ होती हुई दिख रही है। नटशेल में चीज़ें नेक्स्ट लेवल पे, नेक्स्ट फेज पे जाती हुई दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पर एंजल से मिल्क एंड हनी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है हो सकता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि डिसीजन और चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, और यहाँ पे देखिए टू ऑफ कप्स भी डिसीजन चॉइस की बात करता है, टू ऑफ वॉन्ड्स भी डिसीजन और चॉइस की बात करता है। मिल्क एंड हनी का कार्ड कहता है कि जो भी डिसीजन लें थोड़ा सा अपने माइंड में सोच लें, या मैं कहूँगी वो डिसीजन लें जिसमें आपको लगता है कि आपको लॉन्ग रन में हैप्पीनेस मिलेगी, मतलब इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स के बेसिस पे ना लें। कितनी बारी हमें पता होता है कि You know again relationship का एग्जांपल दूंगी कि जिस इंसान के लिए हमारे मन में फीलिंग्स हैं उसके साथ हम खुश नहीं रह सकते, या अभी चलिए फ्यूचर की बात छोड़ दीजिए, अभी ही हम खुश नहीं हैं तो आगे कैसे खुश रहेंगे ना। कोई जादू की छड़ी तो है नहीं जो घूम जाएगी और वो इंसान एकदम से बदल जाएंगे। किसी को बदलना आसान नहीं होता, इनफैक्ट नामुमकिन होता है। और फिर भी अगर आप उस डायरेक्शन में जा रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि आप खुश होंगे या कंप्लेन कर रहे हैं कि भाई मैं दुखी हूँ, तो फिर आपकी या हमारी चॉइस होती है, राइट। तो यहाँ पर मिल्क एंड हनी का कार्ड कहता है उस ऑप्शन को, उस चीज़ को चूज़ करें, उस इंसान को चूज़ करें जिसमें आपको लॉन्ग रन में हैप्पीनेस, जॉय मिलेगी, कंफर्ट मिलेगा। मिल्क एंड हनी कहीं मटेरियलिस्टिक कंफर्ट्स की भी बात करता है, जहाँ पे मटेरियलिस्टिक कंफर्ट्स हैं तो कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक डिसीजन लें। एंड मूनोलॉजी से आप लोगों के लिए be bold and make the first move. तो यहाँ पर ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि अगर आप इंतज़ार करते रहेंगे, आप वेट करते रहेंगे सही समय का, या फिर मेरी किस्मत में होगा तो मिल जाएगा, ये मिल जाएगी ये चीज़, नहीं होगा तो नहीं मिलेगा, या अगर रिलेशनशिप है तो वो पहल पहल करेंगे तो होगा, तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। आपने ही बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली इनिशिएटिव्स लेने हैं, एक्शन लेने हैं एंड थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा वक्त लगेगा। अच्छे से प्लानिंग करें, अच्छे से सोचें, अपने फ़ायदे के बारे में सोचें, जिस चीज़ में आपका फ़ायदा है, फ़ायदा इन टर्म्स ऑफ मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, इमोशंस और फीलिंग्स के बेसिस पे ना करें चीज़ों को। ऐसा करेंगे तो आपको एक अच्छा आउटकम मिलेगा जो एक हैप्पीनेस, जॉय लेकर आएगा आपकी लाइफ में। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।